चलिए फ्रेंड, आज हम लोग 12th bio chapter six start करते हैं। ये चैप्टर आपका बहुत ही इम्पोर्टेंट है, बहुत इम्पोर्टेंट इसलिए आपका हो जाता है कि इससे आपका एक क्वेश्चन फाइव मार्क्स में फिक्स है कि आएगा ही। तो चलिए चैप्टर स्टार्ट करते हैं। चैप्टर का नाम है आपका वंशागति के आणविक आधार। सबसे पहला क्वेश्चन इसमें है, न्यूक्लिक एसिड किसे कहते हैं। आप लोग एसिड सब के बारे में केमिस्ट्री में भी पढ़े हुए हैं, तो न्यूक्लिक एसिड किसे कहते हैं। जैसे आप लोग को पता होगा कि एन, यहाँ साइड में आपको एन लिखा हुआ दिख रहा है। एन का मतलब क्या होता है? एन का मतलब होता है कि बहुत ज़्यादा संख्या में, जिसको हम लोग बहुलक कहते हैं। तो यही आपका न्यूक्लिक एसिड का परिभाषा होगा। न्यूक्लियोटाइड के बहुलक को न्यूक्लिक एसिड कहते हैं। न्यूक्लियोटाइड के बहुलक को न्यूक्लिक एसिड कहते हैं। टेंशन नहीं लेना है दोस्त, सब कुछ लिखा हुआ है, नीचे भी आपका आएगा, परिभाषा सब भी वही है, केवल आप अभी सुनते चलिए, उसके बाद फिर जैसा होगा लिख भी लीजिएगा। पहले थोड़ा सा सुन लीजिए, उसके बाद फिर आप एक पेज लिख लीजिएगा, फिर आगे बढ़िएगा, लेकिन सुनना ज़्यादा इम्पोर्टेंट ही है। न्यूक्लिक एसिड क्या है? न्यूक्लियोटाइड के बहुलक को न्यूक्लिक एसिड कहते हैं। अब इसमें न्यूक्लियोटाइड किसको कहते हैं? क्योंकि न्यूक्लियोटाइड आपका जो बना होता है तीन चीज़ से मिलकर बना होता है, पी एन एस। अब चलिए पी एन एस पे आते हैं। पी छिप गया दोस्त, इस जगह था पी एन एस। पी का मतलब है फॉस्फेट, एन का मतलब नाइट्रोजन बेस और एस का मतलब पेंटोज शुगर। एन बेस मतलब नाइट्रोजन बेस यहाँ लिखा हुआ है। तो आपको समझना है न्यूक्लिक एसिड किसे कहते हैं। न्यूक्लियोटाइड के बहुलक को न्यूक्लिक एसिड कहते हैं। और न्यूक्लियोटाइड किससे मिलकर बना होता है? पी एन एस से मिलकर बना होता है। पी एन एस से मिलकर बना होता है। देखिए आप लोग को दिखा दिख रहा होगा कि ये जो बना होता है आपका पी एन एस से मिलकर बना होता है। पी का मतलब पेंटोज शुगर, एन का मतलब नाइट्रो, अच्छा सॉरी, पी का मतलब फॉस्फेट होता है, एन का मतलब नाइट्रोजन बेस, एस का मतलब पेंटोज शुगर। इसमें तीन है आपका, तो एक एक करके हम तीनों को पढ़ने वाले हैं, जिसमें से एक नंबर में आपका आ जाता है, एक नंबर में हम स्टार्ट कर रहे हैं आपका P N S. P N S का मतलब फॉस्फेट, नाइट्रोजन बेस और एस का मतलब पेंटोज शुगर। तो इसमें एस का मतलब आपका छिप गया है, हम थोड़ा सा उसको नीचे कर लेते हैं ताकि आपको क्लियर दिखाई दे। तो चलिए पेंटोज शुगर। पेंटोज शुगर का मतलब बताएँ आपको, ये पी एन एस तीन चीज़ मिलकर ये आपका न्यूक्लियोटाइड के बहुलक को न्यूक्लिक एसिड कहते हैं। तीन चीज़ मिलने के बाद न्यूक्लिक एसिड बना था, जिसमें से एक आपका क्या है, पेंटोज शुगर। फिर आपको नाइट्रोजन बेस भी पढ़ाएँगे, तीनों को आपको क्लियर करेंगे। तो सबसे पहले इसमें एस लिखा हुआ है पेंटोज शुगर, यानी लास्ट वाले पे ही आते हैं हम लोग। तो अब चलिए हम लोग आते हैं पेंटोज शुगर। तो आपको ध्यान रखना होगा कि पेंटोज शुगर दो प्रकार के होते हैं, एक राइबोज शुगर, एक आपका डीऑक्सी राइबोज शुगर। पेंटोज शुगर आपका कई प्रकार के, दो प्रकार के, राइबोज शुगर और आपका डीऑक्सी राइबोज शुगर। ये उसका संरचना है, ये दोनों जो आपका है ये पेंटो राइबोज शुगर का है और ये डीऑक्सी राइबोज शुगर का है। आपको संरचना को भी याद रखना है, केमिस्ट्री में आपका आता होगा संरचना भी। अब अभी बताएँ आपको पेंटोज शुगर दो तरह का, याद रखिएगा अभी इसका यूज आगे है। पेंटोज शुगर दो तरह का, एक है आपका राइबोज शुगर और डीऑक्सी राइबोज शुगर, जिसमें फार्मूला है आपका इसमें ओ ओ फाइव है, इसमें आपका ओ फोर है, ये सब याद रखना है। अब चलते हैं हम लोग नाइट्रोजन बेस। नाइट्रोजन बेस आपको ध्यान रखना होगा, ये भी दो तरह का है, एक है प्यूरिन है और दूसरा पिरामिडिन है। प्यूरिन है और पिरामिडिन है। प्यूरिन में क्या होता है और पिरामिडिन में क्या है, इसमें दो रिंग रहता है मेरे फ्रेंड। देखिए यहाँ इसमें रिंग आपका कितना है, एक रिंग इधर हो गया, एक रिंग इधर, दो रिंग है। और पिरामिडिन में कै गो रिंग है, इसमें एक ही रिंग है। अभी जितना अब आप लोगों को ऊपर समझा दिए हैं, अब वो सारे का अब हम क्या करने वाले हैं, लैंग्वेज लिखने वाले हैं। यदि आप लोग नहीं लिखे हैं तो यहाँ तक सबसे पहले ऊपर से यहाँ तक अभी आपको लिख लेना था, या तो अभी लिख लीजिए वीडियो को रोक के, उसके बाद अब फिर उसके बाद ये नीचे लैंग्वेज सब आपको लिखते चलना है। तो लैंग्वेज एक बार पढ़ते हैं, अभी जो आपको समझाए हैं ऊपर में वही सब लैंग्वेज है, थोड़ा सा ऊपर करते हैं इसको। चलिए सबसे पहले आपको ऊपर से ही आते हैं। ये तो आप लोग पहले से भी जान रहे होंगे कि गुणसूत्र जो है, गुणसूत्र में भी आपका एक केंद्रक होता है। याद कीजिए पांचवा चैप्टर जो हम पढ़ाए थे, एक लकीर खींचे थे, सेंट्रोमेयर सब आपको बताए हुए थे। तो इसमें आपको ध्यान देना है, केंद्रक में गुणसूत्र से संबंधित रसायन को न्यूक्लिक एसिड कहते हैं। केंद्रक में आपका गुणसूत्र से संबंधित जो रसायन रहता है इसको भी हम लोग क्या कहते हैं, न्यूक्लिक एसिड। अभी घबराना नहीं है दोस्त, आपको एक और बताए थे न्यूक्लियोटाइड के बहुलक को भी क्या कहते हैं, न्यूक्लिक एसिड कहते हैं। दोनों फार्मूला आपका परिभाषा ठीक है।
आपको ज़्यादा याद यही रखना है, रासायनिक दृष्टिकोण से न्यूक्लियोटाइड के बहुलक को क्या कहते हैं, न्यूक्लिक एसिड। ये तो आपको याद ही हो गया था। केंद्रक में आप क्या जानते हैं, वो गुणसूत्र से संबंधित जो रसायन है उसको हम लोग न्यूक्लिक एसिड कहते हैं। ऑब्जेक्टिव के लिए याद रखिएगा आप लोग। उसके बाद है प्रत्येक न्यूक्लियोटाइड का निर्माण, न्यूक्लियोटाइड का निर्माण अभी ऊपर में बताए थे मेरे दोस्त, पी एन एस, ये तीनों मिलता है तब आपका न्यूक्लिक एसिड होता है। और पी एन एस को क्या बोलते हैं, न्यूक्लियोटाइड बोलते हैं। पी एन एस को क्या बोलते हैं, न्यूक्लियोटाइड। अब पी एन एस बोलिए या न्यूक्लियोटाइड बोलिए, न्यूक्लियोटाइड जो बना है किससे बना है, पी एन एस से। तो यहाँ देखिए प्रत्येक न्यूक्लियोटाइड का निर्माण एक अणु फॉस्फेट, एक अणु नाइट्रोजन बेस, पी का मतलब फॉस्फेट, एन का मतलब नाइट्रोजन बेस, तथा एक अणु पेंटोज शुगर से होता है। यही तो हम आपको ऊपर में बताए थे दोस्त, आप कॉपी में लिखे हैं तो देख लीजिए कि न्यूक्लियोटाइड जो बना है पी एन एस से, पी एन एस गाजी नारे बाबा, P N S phosphate, nitrogen base और एस का मतलब पेंटोज शुगर। और ये भी बताए थे नाइट्रोजन बेस दो प्रकार के होते हैं, एक होता है प्यूरिन और एक आपका देखिए यहाँ तो लिखा हुआ है प्यूरिन और पिरामिडिन। और ये भी बताए थे प्यूरिन आपका कैसा दोहरा रिंग वाला संरचना है, पिरामिडिन क्या है सिंगल रिंग वाला। चलिए एक बार पढ़ते हैं। प्यूरिन दोहरे रिंग वाला संरचना होता है जिसमें छः सदस्य वाला बेंजीन रिंग, दूसरा पाँच सदस्य वाला इमिडाजोल, यहाँ लिखा हुआ है दोस्त इमिडिया इमिडाजोल रिंग रहता है आपका, इसका सही मीनिंग यहाँ लिखा हुआ है। लेकिन पिरामिडिन में एकल रिंग वाला संरचना होता है, जो आप देख रहे हैं पिरामिडिन में एकल रिंग वाला सदस्य संरचना होता है, जो छः सदस्य वाला बेंजीन रिंग कहलाता है। जो एकल संरचना है ये छः सदस्य वाला है, तो ये हम लोगों का कहलाता है। तो ये आपको ऊपर में समझा दिए हैं, वही सब लैंग्वेज में लिखा है। ये सब ऑब्जेक्टिव के लिए ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ये सब ऑब्जेक्टिव में आपका आएगा। सब्जेक्टिव में अगर आप मान लीजिए कि दो नंबर में दिया तो आपको ये पूछ सकता है ADENINE, GUANINE, CYTOSINE, URACIL, ये सब आगे अभी बताएंगे, इस सब का संरचना ये दो नंबर में ऐसा आता है। तो टेंशन नहीं लेना है, आप लोग नोट करते चलिए, हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब प्यूरिन में अच्छा आपको एक चीज़ बताना था, कार्बन एटम ये आपका प्यूरिन में एक, तीन, सात तथा नौ पर नाइट्रोजन एटम, जबकि दो, चार, छः और आठ पर कार्बन एटम आता है। मतलब कि ये नंबर आपको जब तक फिगर नहीं दिखाएँगे तो आपको समझने में थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा। देखिए यहाँ इसमें बताया गया है एक, तीन, एक हो गया, तीन हो गया, सात हो गया, नौ। हम एक बार इसको लॉक करके आपको बताने का कोशिश करते हैं। देखिए नाइट्रोजन एटम कहाँ है, एक पर है, तीन पर है और सात पर है, नौ पर है। नाइट्रोजन एटम है और छः पे कार्बन है, दो पे कार्बन है, चार पे है, पाँच पे है, ये सब जगह पे क्या है, कार्बन है। इसी को हम नीचे लिखे हुए हैं। देखिए प्यूरिन में, पहले प्यूरिन में आइए। प्यूरिन में आपका है एक, तीन, सात। एक पे देखिए नाइट्रोजन है, तीन पे भी आपका नाइट्रोजन है, कहाँ से लगता है कहीं छिप गया, यहाँ है तीन था आपका, तीन पे भी नाइट्रोजन था, सात पे भी था और नौ पे भी, यह वही लिखा हुआ है, एक, तीन और सात और नौ पे आपका नाइट्रोजन था, एक, तीन, सात, नौ पे नाइट्रोजन, जबकि दो, चार, पाँच, छः, आठ पर क्या है, कार्बन एटम। आपको दिख रहा होगा दोस्त, एक मिनट जब तक आपको इस तरह से नहीं बताएँगे तो और समझ में नहीं आएगा। समझ में क्या, हमको लगता है याद भी होते जा रहा होगा। अरे यार तुम भी लॉक हो जाया करो क्या। चलिए हो सकता है समझ लिया ये बात को। ये दो, चार, पाँच, ये सब, इस सब पे क्या है, दो, चार, पाँच, आठ पर कार्बन एटम है। इसी तरह पिरामिडिन में, पिरामिडिन में एक, एक पर है, पिरामिडिन में नाइट्रोजन एक है, तीन है और पिरामिडिन में एक, तीन, अच्छा ऊपर से आ गए ना, यहाँ से पढ़ना था, लेकिन पिरामिडिन में एक और, और लगता है इधर आपका छुप गया है, एक और तीन पर नाइट्रोजन, एक है तीन, अच्छा दो ही जगह नाइट्रोजन है, एक और तीन पे नाइट्रोजन है, ये सब आपका था। और अब ध्यान देना है, आप तो शुरू से एक बार हम रिवाइज और करवा देते हैं आपका। न्यूक्लियोटाइड के बहुलक को न्यूक्लिक एसिड कहते हैं। न्यूक्लियोटाइड में पी एन एस आता है। अब पेंटोज शुगर दो तरह का, राइबोज शुगर, डीऑक्सीराइबोज शुगर। फिर आपको बताएँ नाइट्रोजन बेस, ये दो प्रकार का, प्यूरिन हो गया, पिरामिडिन हो गया। अब हम जो आएँगे, प्यूरिन भी आपका दो प्रकार का होता है और पिरामिडिन भी आपका दो प्रकार का होता है। तो सबसे पहले हम लोग चलेंगे किस पे, प्यूरिन दो प्रकार के होते हैं। देखिए प्यूरिन दो प्रकार के होते हैं, इसको लॉक किया जाए।
प्यूरिन आपका दो प्रकार के होते हैं, EDENIN, GUANINE. ये प्यूरिन में आपका EDENIN हो गया और GUANINE, और प्यूरिन में हो गया। और पिरामिडिन में भी आपका दो है, पिरामिडिन भी दो प्रकार के होते हैं, साइन, CYTOSINE और THYMINE, CYTOSINE और THYMINE या URACIL है। आपको ये ध्यान देना होता दो प्रकार का है, लेकिन नाम यहाँ कै गो है, तीन वो नाम है, CYTOSINE, THYMINE और URACIL. तो आपको दोस्त ध्यान ये रखना है, THYMINE या URACIL दोनों में से कोई एक ही उपस्थित रहेगा। तो ये कै प्रकार का हुआ, दो ही प्रकार का हुआ आपका, दोनों में से या तो THYMINE रहेगा या तो URACIL आएगा। आपको बताए थे THYMINE URACIL अभी आने वाला है, EDENINE भी आने वाला है। ये सब का संरचना पूछता है, संरचना सूत्र पूछता है। तो चलिए हम आपको बताते हैं, EDENIN और GUANINE किसका प्रकार है, प्यूरिन का। प्यूरिन का दो प्रकार, EDENIN GUANINE, और पिरामिडिन का दो गो, पिरामिडिन का भी दो, CYTOSINE THYMINE या URACIL. CYTOSINE THYMINE ये भी याद रखिए ना, THYMINE के जगह हम यूज क्या करते हैं, URACIL का करते हैं। तो प्यूरिन दो तरह का, ए और जी, EDENIN और GUANINE. ए जी क्या है, प्यूरिन है, ए जी प्यूरिन। और पिरामिडिन में कौन है, पिरामिडिन में आपका सी टी, CYTOSINE और THYMINE. चलिए हम पांचों को अभी पढ़ने वाले हैं। पांचों को किसको पढ़ने वाले हैं, ADENINE, GUANINE, CYTOSINE, THYMINE, URACIL, सबको। तो सबसे पहले हम आपको स्टार्ट करते हैं किसका, EDENIN का स्टार्ट करते हैं। चलिए EDENIN को हम लॉक किया जाए। EDENIN, EDENIN का सबसे पहले दोस्त आप सूत्र साइड में लिख लीजिएगा, C five H five N B five, यानी कि ये आपका किसका फार्मूला हो गया, EDENIN का। और ये EDENIN का संरचना है। तो आपको फार्मूला याद रखना है और संरचना EDENIN का कैसे क्या काम होता है वो आपको बताएंगे। जैसे आप दूसरा GUANINE, तो सेम टू सेम यही लिखना है। GUANINE का हम लिख रहे हैं C five H five N five साथ में ओ, ये किसका हो गया, GUANINE का हो गया। आप दोनों फार्मूला EDENIN ए जो लिखे हैं उसके बगल में लिख लीजिए, GUANINE जो लिखे हैं उसके बगल में लिख लीजिए, और संरचना के नीचे भी फार्मूला लिख लीजिए ताकि आपको ये ध्यान में रहे। और एक होता है CYTOSINE, CYTOSINE है C four, C four H five N three O, ये आपका CYTOSINE है। तो आपका ये तीन को अभी बताए हैं, अभी लॉक कर लीजिए तीन को। उसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे चौथा पे। चौथा पे THYMINE, THYMINE का आप फार्मूला लिख लीजिए सबसे पहले इसको सबसे पहले इसको थायमीन, आपको थायमीन का लिखिए, लॉक करने के बाद आएगा ना, लिखाएगा, चलिए ठीक है। थायमीन का लिखिए C five H six N two O two, ये किसका फार्मूला है, थायमीन। और एक भाई जी URACIL भी आ गया, लिख ही लीजिए, इसका हो जाएगा C C four H four, C four H four N two, N आपका यहाँ आ गया एन वन एन टू, इसके बाद ओ डबल बाउंड, एक यहाँ है ओ, एक यहाँ है ओ टू। तो दोनों का फार्मूला एक बार देख लीजिए, C five H six N two O two, ये थायमीन का है, और फिर uracil C four H four N two O two, ये पांचों फार्मूला और इसका संरचना सूत्र, ये आपको केमिस्ट्री में भी काम देगा। तो चलिए फ्रेंड, अब धीरे धीरे आगे की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। तो एक बार हम आपको रिवीजन करवाना भी चाह रहे हैं, चलिए रिवीजन कीजिए। आप कॉपी में लिखे हुए ही हैं कि स्टार्टिंग से था आपका न्यूक्लियोटाइड, न्यूक्लियोटाइड के बहुलक को न्यूक्लिक एसिड कहते हैं। इसमें तीन गो मिलके बना है, P N S, P N S Ghazi नारे बाबा, पी एन एस, पी का मतलब, पी का मतलब फॉस्फेट, नाइट्रोजन बेस, और एस का मतलब पेंटोज शुगर। शुगर दो तरह का था, डीऑक्सीराइबोज और राइबोज था। उसी तरह से नाइट्रोजन बेस में आ गए होंगे, प्यूरिन आ गया, पिरामिडिन आ गया। प्यूरिन भी आपका ADENINE GUANINE था, जो कि अभी संरचना में आपको बताएँ। फिर पिरामिड प्यूरिन हो गया, पिरामिडिन में भी आपका आ गया होगा, पिरामिडिन में आपका आया होगा CYTOSINE, THYMINE आ गया होगा। फिर उसके बाद थाइमिन के ही जगह किसका यूज करते हैं, URACIL. क्या बात है, आप लोग को याद हुआ कि नहीं पता नहीं, लेकिन हमको लगता है याद हो गई जा रहा है। अब सोच रहे हैं कि हमको काश याद ना हो कि आप ही लोग को याद हो जाए। चलिए अब न्यूक्लियोटाइड, न्यूक्लियोटाइड तो अभी बताए थे आपको। न्यूक्लियोटाइड के बहुलक कोई क्या कहते हैं, न्यूक्लिक एसिड। न्यूक्लियोटाइड कोई हम लोग लॉक है क्या? नहीं रे बाबा, लॉक काहे न हो जाता है तुम, लगता है कौन बनेगा करोड़पति चल रहा है क्या। चलिए न्यूक्लियोटाइड, न्यूक्लियोटाइड को क्या कहते हैं, P S N, P S N, P S N या पी एन एस भी बोलते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब हमारा मेन काम ये देखिए, न्यूक्लियोटाइड में ये सब आता है, लेकिन एक न्यूक्लियोसाइड भी होता है। न्यूक्लियोसाइड जब एस और एन लिखा रहेगा ना, एस एन, इसको क्या बोलते हैं? न्यूक्लियोसाइड बोलते हैं। एस एन को क्या बोलते हैं? न्यूक्लियोसाइड। अब इसको इग्नोर कर दीजिए, खाली याद रखिएगा एस और एन को क्या बोलते हैं? न्यूक्लियोसाइड बोलते हैं। अब हम क्या किए, हम न्यूक्लियोसाइड का फार्मूला निकालेंगे। न्यूक्लियोसाइड का कैसे निकालिएगा सर, आप ही का मन। देखिए अभी बताएँ, एस और एन को क्या बोलेंगे? न्यूक्लियोसाइड, यानी यहाँ से यहाँ तक को क्या बोल दिए? न्यूक्लियोसाइड। अगर हम न्यूक्लियो, यही आपका क्या है? न्यूक्लियोसाइड। अगर एन बराबर हम फार्मूला पूछेंगे तो न्यूक्लियोटाइड तो यहाँ पहले से था, ये पी जो है भाई जी, यही पी जिस पे डाउट दे रहे हैं, ये पी ये साइड किस में आ जाएगा? माइनस में आ जाएगा। तो यही एस प्लस एन को बोलते हैं क्या? न्यूक्लियोसाइड। न्यूक्लियोसाइड में क्या बराबर क्या हो जाएगा? न्यूक्लियोटाइड, ये पी ये साइड जाएगा माइनस में, न्यूक्लियोटाइड माइनस पी, तो यही यहाँ लिखा हुआ है न्यूक्लियोसाइड बराबर nucleotide minus P, nucleotide minus P. अब देखिए हम लोग को पाँच छः को पॉइंट आपको याद करना होगा। याद क्या करना होगा? याद तो अभी तुरंत हो जाएगा, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। सब में एस लगा हुआ है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। एस का मतलब होता है साइन, साइन का मतलब सिग्नेचर ना रे बाबा, एस का मतलब साइन, ए का मतलब एडिनो, जी का मतलब गुआनो, सी का मतलब साइटो, टी का थाइडो, जो सब भी है। अब देखिए जहाँ एस प्लस ए है उसको adenosine, S plus G guanosine, इसी तरह से आपका S plus C cytidine, thymidine, S और यू यूराडाइन, यूरिडाइन। तो यही सब डाइन फाइन जो है आपको ध्यान में रखना है, खाली यही पांचों को रखना है। उसके बाद आपको यहाँ भी लॉन्ग दिख रहा है, यहाँ भी, यहाँ भी, ये देखने में भी लग रहा है कि बड़ा तगड़ा है, तो ठीक है। अगर एक फट जोर से मार दीजिएगा ना, डर लगता है कहीं मोबाइल में लग गया तो दिक्कतें है ना, तो एक फट यदि मार दीजिएगा तो ये बेचारा सबका चूर चूर निकल जाएगा। बहुत आसान है, खाली देखने में लगता है कि हम देखो बड़का है, इसमें कहीं कोई दम नहीं है। खाली आप ये पांच गो खाली याद रखिए। एस प्लस ए का मतलब एडिनोसाइन, एस प्लस जी का मतलब गुआनोसाइन, एस प्लस सी का साइटिडाइन, और आपका एस प्लस टी का थाइमिडाइन, और एस प्लस यू का यूरिडाइन। तो चलिए हमको लगता है कि आपको याद हो गया है। अभी तुरंत पूछने भी वाले हैं तो आप लोग टेंशन ना लें बाबा।
चलिए हम आपको बताना चाह रहे हैं एस प्लस ए को क्या बोले थे, एडिनोसाइन ना। तो चलिए यहाँ S plus A S plus G हम लोग किए हैं ना, नहीं किए हैं। एस प्लस ए लिखा हुआ है, S plus G, S plus C, इस पर ध्यान दीजिए। ये भाई जी पांचों का भी मारिए गोली, ठीक है। एस प्लस ए को हम लोग बोलते हैं एडिनोसाइन। देखिए एस प्लस ए को क्या बोले थे, एडिनोसाइन। एस प्लस जी को क्या बोले थे, यानी कि ये पी को मार दिए हैं गोली, एस प्लस ए को खाली याद रखिए। एस प्लस ए को एडिनोसाइन, एस प्लस जी को गुआनोसाइन, एस प्लस सी को साइटोडाइन, एस प्लस टी को थाइमेडाइन, एस प्लस यू को यूरिडाइन। यूरिडाइन लिख दिए। यहाँ तक क्लियर है, क्योंकि जो ऊपर में लिखा था उसी को हम क्या किए, लिख दिए। अब देखिए ये पी कै गो है, ए गो है, यहाँ पी, इसमें भी ए गो, इसमें भी, सब में एक के गो है। तो पी का मतलब क्या, फॉस्फेट, और एक को बोलते हैं मोनो, तो यही हो गया रे बाबा adeno monophosphate, adeno monophosphate, guano monophosphate, जो भी लिखा हुआ था साइन उसमें खाली मोनोफॉस्फेट क्या कर दिए आप, सब में मोनोफॉस्फेट जोड़ दिए। क्यों? क्योंकि एगो पी था। अगर इसी में देखिए हम यहाँ कै गो पी दे दिए हैं, दो पी दे दिए हैं, तो क्या हो गया, डाईफॉस्फेट। यहाँ पी कै गो दे दिए हैं, तीन गो, तो यहाँ कैसा फॉस्फेट रे बाबा, ट्राईफॉस्फेट। हमको लगता है समझ में आ गया, अगर नहीं आया तो एक बार फिर से हम इसको समझाने का कोशिश करते हैं। चलिए आपको बताए हुए थे, इसको लॉक किया जाए क्योंकि वीडियो 20 मिनट का हो गया है, आधा घंटा का बना के जहाँ तक होगा आप लोगों को आज इसको अपलोड कर देंगे। चलिए फिर से एक बार समझिए, एस प्लस ए को एडिनोसाइन, पी कै गो है, ए गो, तो वही एडिनोसाइन मोनोफॉस्फेट, गुआनोसाइन मोनोफॉस्फेट, ए गो पी था मोनोफॉस्फेट इसीलिए लिखे। यहाँ भी ए गो पी, सब में एक के गो है, तो खाली नाम लिख दिए और सब जगह मोनोफॉस्फेट, और इसीलिए इसको शॉर्ट में ए हो गया, एडिनो का ए, मोनो का एम, फॉस्फेट का पी। इसी तरह यूराडाइन का यू हो गया, मोनो का एम और फॉस्फेट का पी। आशा करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। इसी तरह से देखिए पी यहाँ कै गो है, दो ठो है, इसीलिए सब में इसके बाद देखिए हम क्या लगा दिए हैं, डाई लगा दिए हैं, ठीक है, दिल नहीं डाई है, डाई लगा दिए हैं। कै गो फॉस्फेट है, दो गो डाई लगा दिए हैं, तो वही एडिनोसाइन गुआनोसाइन वो ठीक ही रहेगा। उसी तरह एडिनोसाइन गुआनोसाइन साइटोडाइन ये सब वही रहेगा, लेकिन फॉस्फेट कै गो है, तीन गो है, तो इसीलिए हम सब में क्या किए हैं, तीन गो लगा दिए हैं। तो चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं न्यूक्लिक एसिड तो आप लोग पढ़ लिए। न्यूक्लिक एसिड क्या प्रकार का होता है? न्यूक्लियोटाइड के बहुलक को न्यूक्लिक एसिड कहते हैं। अरे बाबा, न्यूक्लिक एसिड दो तरह का होता है, डीएनए, आरएनए। अब तो मेन पॉइंट अब आने ही वाला है, यही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका डीएनए वाला, डीएनए और आरएनए। डीएनए का मतलब डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड, आरएनए का मतलब राइबोज न्यूक्लिक एसिड। तो सबसे पहले चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं किसको, डीएनए को स्टार्ट करते हैं। चलिए इसको लॉक किया जाए। चलिए डीएनए का मतलब होता है डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड। तो एन का मतलब तो जान ही रहे हैं कि बहुलक हो जाता है। तो डीएनए पहले कहते किसे हैं, डीएनए किसको कहेंगे? Deoxyribonucleotide, nucleo N U C L E O, nucleo T I D E. आप स्पेलिंग देख लीजिए, यहाँ सही से नहीं लिखा हुआ है। डीऑक्सीराइबो ठीक है, nucleo N U C L E O T I D E, nucleotide. तो डीएनए किसको कहेंगे? डीऑक्सीराइबो न्यूक्लियोटाइड के बहुलक को डीएनए कहते हैं। और डीऑक्सीराइबो से तो हम लोग का पुराना रिश्ता बन गया है, डीऑक्सीराइबो न्यूक्लियोटाइड। क्यों? इसी को तो हम पीएनएस कहते हैं, पीएनएस गाजी, ठीक है। पीएनएस के ही बहुलक को न्यूक्लियोटाइड भी कह दिए और पीएन मतलब न्यूक्लियोटाइड कह दिए। अच्छा नहीं सॉरी, न्यूक्लिक एसिड बोले थे। ध्यान से मेरा भी हट जाता है क्योंकि आप लोग सामने नहीं है ना, तो इसीलिए, क्योंकि आप लोग बगल में रहते हैं तो मिस्टेक होता है, तो आप लोग भी थोड़ा सा हेल्प कर देते हैं। डीएनए, डीएनए डीऑक्सीराइबो न्यूक्लियो, डीएनए का फुल फॉर्म तो जानते हैं, डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड। तो हम लोग आते हैं डीएनए पर। डीऑक्सीराइबो न्यूक्लियोटाइड के बहुलक को डी मतलब कि डीएनए कहते हैं। और डीएनए में ही आपको बताए थे डीऑक्सीराइबो न्यूक्लियोटाइड या न्यूक्लियोटाइड, न्यूक्लियोटाइड में ही तो आपका क्या था, पी एन एस था। ऊपर में देखिए ना आप लोग लिखे हुए हैं पी एन एस था। पी का मतलब फॉस्फेट, एस का मतलब, हाँ एस का मतलब शुगर था, पेंटोज शुगर। तो यहाँ भी क्या है, शुगर ही है, खाली नाम लग रहा है डी ऑक्सीराइबोज। ये भी क्या है, एस का मतलब शुगर, पी का मतलब फॉस्फेट, एन का मतलब, एन का मतलब नाइट्रोजनस बेस, याद कीजिए एन का मतलब नाइट्रोजनस बेस। और नाइट्रोजनस बेस में ही आपको चार गो बताए थे, A G C T, A G, A का मतलब ADENINE, जी का मतलब GUANINE, सी का मतलब, सी का मतलब ADENINE, GUANINE, CYTOSINE, CYTOSINE है, हम भी भूल जाते हैं कभी कभी। टी का मतलब थाइमिन हो जाता है। संरचना के आधार पर, यानी कि डीएनए आप दे के अच्छे से लिखिएगा, डीएनए जैसे जैसे लिखा हुआ है इसी तरह से। आपको आगे हम बढ़ते हैं कि डीएनए मुख्य रूप से अनुवांशिकी पदार्थ होता है जिसके इकाई को डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड कहते हैं। ये तो आप लोग पहले से जानते हैं, डीएनए अनुवांशिकी पदार्थ है। इसके इकाई को देखिए, ये छोटा भाग बहुत सारा मिलेगा तब तो डीएनए बन रहा है। ये वाला जो बन गया आपका, ये क्या बन गया? इकाई। इकाई इकाई पार्ट मिल के क्या बनता है? डीएनए। वही डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड के बहुलक को क्या कहते हैं? डीएनए कहते हैं। तो ये आपका क्या हो गया? ये आपका इकाई हो गया। अरे बाबा, चलिए अभी पूरा कंप्लीट नहीं हुआ है, ये क्वेश्चन कंप्लीट ही करेंगे और ये आपको आज अपलोड कर देंगे। आज तक डेट तो आप लोग देख ही रहे होंगे, ग्यारह बज के सात मिनट टाइम हो गया है। आज आप लोगों का डेट हो गया है शायद चार अक्टूबर है, क्योंकि कल आप लोगों को बायोलॉजी में ऑब्जेक्टिव पढ़ाए हुए थे, तीन तारीख कल था और आज आप लोगों का चार तारीख है, ग्यारह बजने वाला है, एक बजे से आप लोगों का क्लास भी है। तो चलिए जल्द से जल्द इस क्वेश्चन को पूरा करते हैं। चलिए डीएनए वाले को कंप्लीट करेंगे, तो इसको लॉक किया जाए। आप लोग जान गए कि लॉक नहीं हुआ था ये। चलिए डीएनए अनुवांशिकी पदार्थ होता है, इसका इकाई को डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड कहते हैं। डीऑक्सीराइबोज नामक पेंटोज शुगर पाया जाता है इसमें, डीऑक्सीराइबोज नामक पेंटोज, क्योंकि आप जान रहे हैं कि ये डीओ हम्म, ये जो बना है आपका डीएनए किससे बना है? न्यूक्लियोटाइड से बना है। न्यूक्लियोटाइड में पीएनएस तीनों रहता है। हाँ, फॉस्फेट, नाइट्रोजन बेस, एस का मतलब शुगर, तो एस भी रहता है। तो इसमें शुगर के रूप में कौन रहता है? पेंटोज शुगर रहता है। पेंटोज शुगर में ही आप पेंटोज शुगर रहता है, तो उसको आगे बताए हुए थे। उसके बाद नाइट्रोजन बेस में कौन रहता है? ए जी सी टी रहता है। अब चलिए यहाँ से हम लोग आते हैं संरचना रूप से डीएनए मुख्य मुख्यतः संरचना के रूप से डीएनए में मुख्यतः डीएनए में मुख्यतः एक मिनट, संरचना के रूप से डीएनए मुख्यतः पॉलीन्यूक्लियोटाइड के दो श्रृंखलाओं से बने होते हैं। बनने लिखा गया है, बने होते हैं, कर लीजिएगा इसको। संरचना रूप संरचना रूप से डीएनए, ये लिख लीजिएगा, ऑब्जेक्टिव में आता है। संरचना रूप से डीएनए मुख्यतः पॉलीन्यूक्लियोटाइड के दो श्रृंखलाओं से बने होते हैं जो आपस में विपरीत और समांतर रहते हैं। ध्यान दीजिए, ये आपका विपरीत और समांतर है। देखिए दो गो एरो है, ये दोनों ऊपर में फाइव डैश नीचे थ्री डैश, जस्ट इसके अपोजिट देखिए फाइव ऊपर था तो ये कहाँ आ गया नीचे, वही लिखा है यहाँ क्या है, एक दूसरे के विपरीत होता है। नीचे थ्री डैश था, थ्री डैश कहाँ चला गया, ऊपर चला गया। चलिए आगे बढ़ते हैं।
प्रत्येक पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला को एक डीएनए स्ट्रैंड कहते हैं। इसका निर्माण फॉस्फेट तथा डीऑक्सीराइबोज शुगर के क्रमिक व्यवस्थीकरण से होता है। इसका मतलब ये हुआ दोस्त कि ये जो बना हुआ है आपका ये स्टैंड है, इसको डीएनए स्टैंड हम लोग भी कहते हैं। इसमें जो रहता है एक फॉस्फेट बना रहता है, यानी फॉस्फेट और आपका बना जो होता है फॉस्फेट और डीऑक्सीराइबोज शुगर से। देखिए ना, इसी ये फिगर है और एक फिगर ये है, दोनों फिगर एक के है। इसी को हम क्या किए हैं, थोड़ा बढ़िया से बनाए हुए हैं इसको। ये शॉर्टकट फार्मूला मतलब फिगर है, ये आपका डिटेल में फिगर है। तो यही आपको बताए हैं। ये जो लकीर बना हुआ है जो आपको सीधा दिख रहा है, क्या क्या है आपका फॉस्फेट है और एस का मतलब शुगर, कौन सा शुगर, डीऑक्सीराइबोज शुगर है, वही लिखा हुआ है। अब पढ़ते हैं, आप समझ जाइएगा। प्रत्येक पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला को एक डीएनए स्ट्रैंड कहते हैं। इसको हम लोग डीएनए स्ट्रैंड बोल दिए हैं दोस्त। देखिए डीएनए स्ट्रैंड लिखा हुआ है, इसको हटा के फिर से एक बार लॉक करते हैं। देखिए यहाँ डीएनए स्ट्रैंड लिखा हुआ है, इसको डीएनए स्ट्रैंड कहते हैं, यही बता रहा है। क्रमिक रूप से व्यवस्थित होता है। प्रत्येक डीएनए स्ट्रैंड में दो लगातार शुगर आपस में फॉस्फेट, आपस में फॉस्फेट होगा, P H O S P H A T E कर लीजिएगा, फॉस्फेट डाइस्टर बाउंड द्वारा जुड़ा रहता है। कहने का मतलब ये है दो लगातार शुगर, देखिए एक शुगर यहाँ है एस और एक शुगर ये है, दो लगातार शुगर किससे जुड़ा हुआ है, पी का मतलब आपका, पी का मतलब फॉस्फेट से, वही लिखा हुआ है। प्रत्येक स्टैंड में दो लगातार शुगर आपस में किससे जुड़ा है, फॉस्फेट से जुड़ा हुआ है। ये आपका किससे जुड़ा हुआ है, फॉस्फेट से। थोड़ा सा लॉक किया जाए, ये आपका किससे जुड़ा है, दो गो शुगर आपका फॉस्फेट से जुड़ा हुआ है, वही लिखा हुआ है। और शुगर के एक कार्बन एटम से नाइट्रोजन बेस, यानी कि ये जो आपका कार्बन रहता है इसमें बहुत जितना भी पॉइंट रहता है वो सब कार्बन से एक कार्बन एटम से नाइट्रोजन बेस अर्थात ए जी सी या टी, मतलब कि इसमें मेन ये समझिए ना कि जितना ये बाउंड है ना इस जगह आपका सब आपस में जुड़ा रहता है, और जुड़ा जो रहता है ए आपका टी से जुड़ा रहेगा, सी आपका जी से, और टी ए से जी और सी से। आपको याद रखना है ए और टी के बीच जब जुड़ेगा ना डबल बाउंड के साथ जुड़ेगा। इसको लॉक करके ही आपको हम समझाते हैं। बस यही क्वेश्चन लेंगे दोस्त। उसके बाद ये बैट्समैन जो दिख रहे हैं भाई जी, ये बैट्समैन को बाद में बैट्समैन बनाएंगे।
तो देखिए दो स्ट्रैंड के दो शुगर आपस में नाइट्रोजन बेस द्वारा जुड़ा रहता है, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, बीच में जो लकीर दिख रहा है ना, ये ये सब नाइट्रोजन बेस है। और आपको याद रखना है, देखिए जुड़े रहते हैं, ऐसा पेयर किसके नियम को, चारगाफ के नियम के अनुसार होता है। ए हमेशा किसके साथ, टी के साथ, लिखा हुआ है दोस्त, ए हमेशा टी के साथ, ए हमेशा टी के साथ जुड़ा रहता है। और जी, कहाँ जी लिखा हुआ है, एक बार कट करते हैं दिक्कत हो जाता है। देखिए जी हमेशा किसके साथ, सी के साथ, कैसा बाउंड, ट्रिपल बाउंड। तो वही है, जी जहाँ भी होगा सी के साथ, कौन बाउंड के साथ, ट्रिपल, ए टी किसके साथ, डबल बाउंड के साथ। यहाँ तक लिख दीजिएगा दोस्त, ये आपका फाइव मार्क्स में ये छोटा सा क्वेश्चन है आपका, छोटा क्वेश्चन नहीं, अगर आप लिखिएगा तो हमको लगता है दो पेज पूर जाएगा। यही डीएनए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। अगले दिन आप लोगों को हम बताएंगे क्या, वेटसन तथा क्रिक मॉडल, ये आपका एनसीईआरटी का बहुत अच्छा क्वेश्चन है। उसके बाद प्रतिलिपि, ये सब जितना क्वेश्चन है दोस्त आया हुआ है, प्रतिलिपि बताएंगे। फिर पैकेजिंग ऑफ डीएनए, कोशिश ये रहेगा कि जल्द से जल्द आपका ये चैप्टर कंप्लीट कर दिया जाए। चलिए फ्रेंड, थोड़ा खुश भी हैं कि रिजल्ट भी आ गया था कल, बहुत लेट से रिजल्ट आया, लेकिन इस बार रिजल्ट जो है समथिंग अस्सी परसेंट लोगों को पास कर दिया गया है सीटेट में। सॉरी सीटेट ना रे बाबा, S T E T state में। चलिए हम लोग अब क्लास में ही बात करेंगे, वीडियो को इसी जगह समाप्त करते हैं। धन्यवाद।